पूरे देड़ महिने बाद आज मैं इस नेचर को देख रहा हूँ और दिये देखो कोई नहीं है असपास कितना अच्छा लग रहा है यार मतलब बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है मुझे आप यह देखो पूरा मेरी बाई कुदर है और इदर कुछ लोग मतलब स्ट्रीट पर वाकिंग भी कर रहा है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है देखके आप यह सारी चीज़ें देख रहे हो और धूप हुई है इतना मजा आ रहा है ना अभी मैं यहां पर तक्रीबन 10-15 मिनट से रुका हूं और देख रहा हूं बहु मैं अपने गारा चुका हूं आज जहां मैं घूम रहा थो बैंगलोर डिनूर सिटी था जैसे मैंने बताया आज मैं काम पर गया था बहुत दिनों बाद अभी मतलब गवर्मेंट का ऐसा रूल्स है आप जो है छे बज़े से 10 बे तक बाहर घूम सकते हो या किसी काम से जा स लोक्डऑन खुल जाएगा जो देड़ महीने से लोग्डऑन चल रहा था यह खुल जाएएगा तो बहुत सारे लोग के लिए खुशकबरी है काम मौप जा सकते हैं जिनको बहुत सारी परसानिया थी जी चैनके काम बंद पड़े थे और मेरे भी बंद थे और मैं गी अभ अभी जो मैं जो बाहर जाता हूं देखता हूं जो मार्केट रहता है सुबा का क्राउड अरे बापरे बाप बहुत ज्यादा क्राउड रहता है इतना ज्यादा रहता है कुछ हो मतलब रोड पे जो बजार टाइप होता है वहां पर बहुत सारा ट्रैफिक रहता है थोड़ी इतना जो भीड़ होना नहीं चाहिए, फिर भी लोग करेंगे क्या यार, मैं भी अगर मुझे कोई समान लेना है, सुबा लूँगा नहीं, तो फिर पूरा दिन मिलेगा नहीं, तो खाऊंगा क्या और कुछ अर्जन समाने, तो सब लोग ऐसे ही करते हैं, ऐसे था, बट बहु गुमने के लिए था, और बहुत सारी चीजें कवर करी थी, अगर आपने नहीं वो वीडियो देखा है, तो वो भी आप वीडियो जाके देखो, बहुत खुबसूरत है, और बहुत मैंने वहां कम सक्कम 4-5 घंटे मैंने बिताये थे वहां पर गुमने के लिए, ठीक है जी, वो देखो आप जो छट है ना, मेरे छट के बाजियो में एक नेबर्स हैं, उनके छट पे देखो ऐसे पूरा वो पेड लगाया गया, फूलों का और अलग अलग हैं, तो आप छट पे ऐसे बहुत सारी चीजें लगा सकते हो, फिलाल यहां पर हमने ऐसा कुछ नहीं लगाय है, क्योंकि एक दो बच्चे हैं, वो तोड डालते हैं, बट सोचा है हमने ऐसा, एक मैंने पेड लगाया था सूख गया, अभी फिर एक दो लाके लगाऊंगा वहां पर, छट पे, जहां में रहता हूं, थोड़ा अच्छा दिखेगा वो जी, कहीं कहीं पर इतनी गर्मी है ऐसे लोग बता रहे हैं, तो बैंगलोर रहने के लिए ना बहुत गजव जगा यार, जो एक बार आता है ना, मौसम से सची बोल रहा हूं, दुबारा उसको सिटी छोड़ने का मन नहीं करता, बट उसकी कई मजबूया रहती रहेंगी छोड़ने के लिए, खुसी-खुसी तो नहीं छोड़ता रहेंगा, मुझे तो पक्का यकीन है, यहां का जो मौसम है, ना तो भाई ज्यादा ठंडी पड़ती है, और नहीं ज्यादा गर्मी, बरसात तो होने तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, कौन से यहां पर कीचर लगने हैं, या फिर यह सारी चीज़ मतलब रहने के लिए आप बोले हुए तो बहुत गजब है, महांगा ही थोड़ी है, बट कमाई भी उसी साब से है, अगर थोड़े दिन सेटल हो जाओगे, कमाई भी सब ठीक हो जाती है, ऐसा मेरा मानना है, शुरू-सुरू में थोड़ी तकलीफ होती है, बट आप अपने कुछ और फालतु खर्चे होते हैं, उनको आप कंट्रोल कर सकते हो, मेरा ऐसा मानना है, बाकी आप क्या सोचते हो, आप भी बताओ, तो ये था हमारी आज की स्टोरी, हमने काम पे गया, गर पे आया, सोया, और थोड़ी हमने बाती करी आप से, और थोड़ा बैंगलोर के ब